आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं CUET ENTRANCE TEST के बारे में। ये क्या है, क्यों ये ज़रूरी है और अब आपके 12वीं के जो मार्क्स हैं उनकी एडमिशन के टाइम वैल्यू क्यों नहीं रहेगी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। वीडियो की शुरुआत से पहले आप इस इंपॉर्टेंट अपडेट को भी ज़रूर देखें। Unacademy में एसएससी एग्ज़ाम्स की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो एसएससी एग्ज़ाम का जो कोर्स है उसका सब्सक्रिप्शन की फ़ीस बढ़ने वाली है, तो इसलिए आप तुरंत ही PC2021 code जो कि आपको यहाँ पर रेड से दिखा हुआ आ रहा है, PC2021 code का आप इस्तेमाल कीजिए और तुरंत Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, Unacademy का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। आपको PC2021 code का इस्तेमाल करेंगे तो आपको 10% डिस्काउंट भी दिया जाता है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो प्राइस हाइक होने से पहले, यानी कि प्राइस बढ़ने से पहले आप Unacademy का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए PC2021 code का इस्तेमाल करते हुए। Price hike on all SSC exam subscription plans, यानी कि सभी एसएससी के एसएससी के जो एग्जाम्स हैं उनकी सब्सक्रिप्शन पर प्राइस हाइक होने वाला है, प्राइस बढ़ने वाला है। तो प्राइस बढ़ने से पहले आप PC2021 code का इस्तेमाल कीजिए और Unacademy का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलिए और वहां पर से आप इस पर क्लिक करके PC2021 code का इस्तेमाल करके आप 10% डिस्काउंट ले सकते हैं और प्राइस हाइक होने से पहले Unacademy का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। आपको PC2021 code का इस्तेमाल करना है। जब आप PC2021 code का इस्तेमाल करेंगे तो आपको 10% डिस्काउंट भी दिया जाएगा। तो इसलिए तुरंत ही आप आज ही एसएससी एग्ज़ाम का सब्सक्रिप्शन Unacademy का ले लीजिए, ताकि प्राइस जब हाइक हो उससे पहले ही आपके पास Unacademy का सब्सक्रिप्शन एसएससी एग्ज़ाम का रहे। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। आप इस नोटिस को देख सकते हैं, पब्लिक नोटिस। इसमें सबसे पहले लिखा हुआ है कॉमन यूनिवर्सिटी ENTRANCE TEST, जिसको शॉर्ट फॉर्म में लिखा गया है CUET, यानी कि कॉमन यूनिवर्सिटी ENTRANCE TEST. इसको क्या क्या लिखा हुआ है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे, लेकिन पहले मैं आपको बता देता हूँ कि CUET है क्या। तो ये कॉमन यूनिवर्सिटी ENTRANCE TEST है। जब आप 12वीं में पास कर लेते हैं 12वीं को, उसके बाद फिर आपको कॉलेज जाना होता है। तो अब सेंट्रल यूनिवर्सिटी में जब आपको एडमिशन लेना होगा तो उसके लिए आपको एक एंट्रेंस टेस्ट देना होगा। वो एंट्रेंस टेस्ट है कॉमन यूनिवर्सिटी ENTRANCE TEST. अब इस कॉमन यूनिवर्सिटी ENTRANCE TEST के बेसिस पर आपको एक स्कोर कार्ड दिया जाएगा और उसके बेसिस पर सेंट्रल यूनिवर्सिटी जितनी भी है यूजीसी की फंडेड की हुई सेंट्रल यूनिवर्सिटी, उनमें एडमिशन दिया जाएगा। वही बात इसमें लिखी हुई है। पहले पैरा में लिखा हुआ है कि जो CUET का जो टेस्ट है वो 2022-23 से, यानी कि अगला सेशन जो होने वाला है उसी से ही ये स्टार्ट कर दिया जाएगा। और अप्रैल के जो फर्स्ट वीक है, अप्रैल के फर्स्ट वीक से इसका एप्लीकेशन फॉर्म जिसको कहा जाता है, जिसको भरकर आप इस टेस्ट को दे पाएंगे, वो रिलीज कर दिया जाएगा अप्रैल के फर्स्ट वीक से, यानी कि फर्स्ट अप्रैल के 2022 से आपका ये जो फॉर्म है वो निकल जाएगा, एप्लीकेशन फॉर्म CUET का, जिसको भरकर आप इस टेस्ट को फिर दे पाएंगे। ये 13 लैंग्वेज में होने वाला है, 13 लैंग्वेजेस में होने वाला है, जो उनका नाम है हिंदी, मराठी, गुजराती, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, उर्दू, असमी, बंगाली, पंजाबी, उड़िया एंड इंग्लिश। ये 13 लैंग्वेजेस हैं जिनमें ये CUET का टेस्ट होगा। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी इसको करवाएगी और इसको प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़, स्टेट यूनिवर्सिटीज़ और डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटीज़, यानी कि जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ है भारत के अंदर, वो भी इसको एक क्राइटेरिया के बेसिस पर ले सकती है, यानी कि जो स्कोर कार्ड इसके जरिए स्टूडेंट अर्जित करेंगे, स्टूडेंट को जो स्कोर कार्ड इसके बेसिस पर मिलेगा उसके जरिए अगर स्टेट यूनिवर्सिटी चाहती है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी चाहती है, तो वो भी अपने एडमिशन करवा सकती हैं। डिटेल स्ट्रक्चर किस तरीके से होगी उसको एनटीए की वेबसाइट पर अवेलेबल कर दिया गया है। एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो CUET अंडर ग्रेजुएट का, अंडर ग्रेजुएट मतलब BA, BCom, BSc, ठीक, तो फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल 2022 में रिलीज कर दिया जाएगा। इसका जो सिलेबस है वो सीबीएसई के बेस पर होगा, यानी कि सीबीएसई का जो सिलेबस है उसके बेसिस पर ये एंट्रेंस टेस्ट करवाया जाएगा। अब बात करें अगर हम कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि आप जानते हैं कि कुछ स्टेट ऐसे होते हैं जहाँ पर स्टेट बोर्ड के स्टूडेंट होते हैं और कुछ सीबीएसई के स्टूडेंट होते हैं, और आईसीएसई भी एक बोर्ड है जिसके भी स्टूडेंट होते हैं। तो अलग-अलग बोर्ड है जिनमें अलग-अलग क्वेश्चन पेपर आता है 12वीं में, अलग-अलग क्राइटेरिया है मार्क्स देने का, और उसके बेसिस पर स्टूडेंट के 12वीं के मार्क्स आते हैं। तो यानी कि अगर सीबीएसई में एक क्वेश्चन पेपर है मैथ का, उसमें अगर वो कठिन आया, लेकिन दूसरा कोई स्टेट बोर्ड है उसमें वो पेपर आसान आया, या तीसरा स्टेट बोर्ड है जिसमें वो पेपर एवरेज आया, तो तीनों जो स्टूडेंट है उनके मार्क्स भी 100 में से अलग-अलग आएंगे मैथ के एग्जाम में। और लेकिन जब एडमिशन दिया जाता है सेंट्रल यूनिवर्सिटी, मान लीजिए दिल्ली यूनिवर्सिटी में, तो उस समय सिर्फ क्राइटेरिया होता है 12वीं के मार्क्स, यानी कि एक स्टूडेंट जिसको आसान पेपर मिला होगा उसको 90 से 95 मार्क्स उसके आए होंगे, और दूसरा जिसको कठिन पेपर मिला होगा उसके 70 से 75 मार्क्स आए होंगे। तो इसको ख़त्म करने के लिए, एक यूनिफॉर्मिटी लेकर आने के लिए, अब सभी 12वीं में मार्क्स आपके चाहे जितने भी आए हों, 12वीं में आपने पास किया हो सिर्फ, तब भी आपको CUET का एग्ज़ाम आप दे सकते हैं। और CUET का एग्ज़ाम जो कि पूरे भारत में एक साथ एक ही होगा, और सब, चाहे वो दिल्ली में रहता हो, बंगाल में रहता हो, कर्नाटक में रहता हो, कहीं पर भी कोई स्टूडेंट रहता हो, तो सबको एक ही एग्ज़ाम देना होगा और उसी के बेसिस पर फिर उनको आगे उनका स्कोर कार्ड दिया जाएगा और उसके बेसिस पर जितनी भी यूजीसी की फंड की हुई सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ है उनमें एडमिशन दिया जाएगा। तो ये एक नया कॉन्सेप्ट है CUET, इसके बारे में अब आप लगातार सुनेंगे क्योंकि अप्रैल के फर्स्ट वीक से इसका एप्लीकेशन फॉर्म भी रिलीज़ कर दिया जाएगा। जितने भी 12वीं में इस समय स्टूडेंट है उनको ये भरना होगा और उसके बाद फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते टाइम इसका स्कोर कार्ड एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा और 12वीं के मार्क्स की जो पहले वेटेज थी उसको काफ़ी हद तक घट जाएगी वो। अब 12वीं के मार्क्स के बेसिस पर सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो है उनमें एडमिशन नहीं होगा, अब CUET जो है इसके बेसिस पर एडमिशन करवाया जाएगा।
तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। इस वीडियो में इतना ही।